ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन nifty और bank nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का price action plus option chain के एनालिसिस का लॉजिक क्या है। तो चलो स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो nifty का वन आवरली का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। कल दो बजे के बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट ने एक कंटिन्यूस गिरावट दिखाई हुई है और एक भी बुलिश कैंडल क्रिएट नहीं हुआ है। आवरली चार्ट के ऊपर सभी के सभी बेरिश कैंडल दिखे हुए हैं। अगर हम लोग ग्लोबल फैक्टर को देखते हैं तो ग्लोबल फैक्टर में यूएस का जो डाउ जोन्स है वो पॉजिटिव मोमेंटम अभी भी इंडिकेट कर रहा है। यूरोपियन मार्केट अगर देखेंगे तो यूरोपियन मार्केट भी मिले जुले संकेत दे रहे हैं और एशियन मार्केट ने जापान और चाइना मार्केट जो है वो थोड़ा निगेटिव दिखा रहे हैं। मतलब आज के दिन जो ये गिरावट हम लोगों को देखने के देखने के लिए मिली है वो ग्लोबल फैक्टर की वजह से नहीं मिली हुई है, बल्कि आपने इंडियन फैक्टर जो है उसमें एफआईआई का जो सेलिंग है, एफआईआई के सेलिंग की वजह से हम लोगों को ये गिरावट देखने को मिल चुकी है। आज सुबह जब मैंने डेटा देखा था तो 12,000 करोड़ से भी ज़्यादा का यहाँ पर एफआईआई का सेलिंग पिछले पाँच छः दिनों में हुआ था। आज के दिन मार्केट निगेटिव आया है तो जाहिर सी बात है कि आज के दिन भी एफआईआई की तरफ से सेलिंग हुआ रहेगा। तो कल के लिए हमें किस तरीके से ट्रेड करना पड़ेगा, नीचे की साइड में अगर हम लोग देखेंगे तो ये उनतालीस हज़ार तीन सौ का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बन के आ रहा है, जिस सपोर्ट लेवल को मार्केट ने मल्टीपल बार टेस्ट किया हुआ है। अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होके यहाँ पे मार्केट थोड़े टाइम के लिए कंसोलिडेट होके फिर डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग उनतालीस हज़ार दो सौ का जो पुट है वो उनतालीस हज़ार दो सौ के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। नीचे की साइड में हमारा टारगेट थोड़ा बड़ा रहेगा, मार्केट मोमेंटम के हिसाब से हम लोग अपडेट कर देंगे। ये अपना जो फ्री वाला Telegram Channel है जहाँ पे मैं इंट्राडे के सिग्नल देता हूँ, यहाँ पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। ये फ्री वाले Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, जहाँ पे एक लाख अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं और यही एकमात्र अपना ऑफिशियल चैनल है। अभी देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है तीन नवंबर के एक्सपायरी वाला, मतलब नेक्स्ट वीक के एक्सपायरी वाला। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ओपन ओपन इंटरेस्ट का जो डेटा बना हुआ है वो ओपन इंटरेस्ट का डेटा बहुत ही कम क्वांटिटी में है, तो कल के दिन थोड़ा डेटा बनने देंगे और फिर उसके बाद हम लोग कंक्लूजन निकालेंगे। अभी देख लेते हैं कि nifty का क्या इंडिकेट कर रहा है। आपके सामने मैंने nifty का आवरली चार्ट लगाया हुआ है। nifty के आवरली चार्ट में मैं अभी LIVE MARKET में वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पर आपको रेट चेंज होते हुए दिख रहे हैं। तो ये जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल यहाँ पर बन के आ रहा था सत्रह हज़ार आठ सौ चालीस का, अभी मार्केट उसको ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। हम लोग देखेंगे कि कंसोलिडेटेड क्लोजिंग कहाँ पर आता है। अगर कंसोलिडेटेड क्लोजिंग थोड़ा ऊपर आता है और कल के दिन फ्लैट खुलने के बाद इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का जो पुट है वो सत्रह हज़ार आठ सौ पचास के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा नीचे की साइड में सत्तर से अस्सी पॉइंट का टारगेट यहाँ पे आराम से मिल सकता है और स्टॉप लॉस हम लोग मात्र बीस से पच्चीस पॉइंट का ही लगाएंगे।
ऊपर की साइड में हम लोग देखेंगे तो डायरेक्ट 18,300 के ऊपर हम लोगों को रेजिस्टेंस लेवल मिल रहा है, लेकिन ये रेजिस्टेंस लेवल बहुत लंबा आ रहा है तो इसको हम लोग अभी फोकस नहीं करेंगे। यहाँ पे मार्केट को प्राइस एक्शन बनाने देंगे और फिर प्राइस एक्शन के बाद देख लेंगे कि किस तरीके का हमें सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल नेक्स्ट टाइम मिलता है। अगर हम लोग ओपन इंटरेस्ट के डेटा को देख लेते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ पॉइंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। आपके सामने मैंने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 3 नवंबर के एक्सपायरी वाला, ये वीकली एक्सपायरी और आज के दिन जो क्लोज हुआ है मार्केट वो मंथली एक्सपायरी का हुआ है। तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा कॉल की साइड में हम लोग क्या करते हैं, मंदी के पोजीशन देखते हैं और पुट की साइड में हम लोग क्या करते हैं, तेजी के पोजीशन देखते हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो एक क्लियर पिक्चर आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे जो है वो मंदी के पोजीशन ज़्यादा बने हुए हैं। मतलब आज के मोमेंटम की वजह से और पिछले 5-6 दिनों में एफ I I की तरफ से जो सेलिंग हुआ था उसकी वजह से एक मंदी के पोजीशन यहाँ पर ज़्यादा बने हुए हैं। तो हम लोगों के लिए इम्पोर्टेंट क्या है, ये 18,000 का लेवल इम्पोर्टेंट है। क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पुट की साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है जो 15 लाख शेयर्स का है, जिसमें से 3 लाख शेयर आज ही के दिन ऐड हुए हैं और फिलहाल अभी मार्केट उसके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे कल अगर मार्केट दोबारा इसी लेवल के करीब फ्लैट ओपन हो जाता है या थोड़ा सा गैप अप ओपन हो जाता है 18,000 के नीचे, तो ये लेवल के ऊपर जो लोगों ने पुट राइटिंग किया रहेगा वो सब लोग यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे। तेजी वाले अगर ट्रैप हो जाते हैं तो लॉन्ग अनवाइंडिंग का एक फॉल हम लोगों को दिखाई देता है। ये पॉइंट को आप नोट डाउन करके रखिए। तो जिस तरीके से आप ऑप्शन चेन का रीडिंग करना चालू करोगे तो ये सब पॉइंट आपको इंडिकेट कर देंगे कि मार्केट में क्या होने की प्रोबेबिलिटी बन रही है ऑप्शन चेन के हिसाब से। अगर आपको ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स करना है तो उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अब ये हम लोगों के लिए इम्पोर्टेंट क्या होता है, लॉन्ग अनवाइंडिंग का जो फॉल हम लोगों को लिए इम्पोर्टेंट होता है उसमें फॉल कितना बड़ा आएगा, कितना तेज़ आएगा, कितना कम समय में आएगा, ये डिपेंड करता है ओपन इंटरेस्ट का डेटा कितने क्वांटिटी के साथ बना हुआ है। तो आप लोगों को ये इंट्राडे में यहाँ पे कितने ओपन इंटरेस्ट का डेटा बना हुआ है प्लस कंसोलिडेटेड डेटा कितना है, ये पॉइंट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ता है, तभी जाके आपको आइडिया आ जाएगा कि बड़ा फॉल आएगा या छोटा फॉल आएगा। प्लस हम लोगों को फोकस करना पड़ता है ओपन इंटरेस्ट का डेटा कौन से टाइम के ऊपर बना हुआ है और वो टाइम में मार्केट का करंट प्राइस क्या चल रहा था। तो ये तीनों प्राइस का जब आप कॉम्बिनेशन करना चालू करोगे तभी आपका एक सक्सेस रेट जो है वो बढ़ जाएगा और एवरेज रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी बढ़ जाएगा। तो ये सिर्फ ओपन इंटरेस्ट के डेटा के ऊपर ही फोकस मत कीजिए, वो कौन से टाइम पे बन रहा है इसके ऊपर भी फोकस कीजिए और वो टाइम के ऊपर bank nifty का nifty का करंट मार्केट प्राइस क्या था इसके ऊपर भी फोकस कीजिए। इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को लाइक करने के बाद अपना जो YOUTUBE का एजुकेशनल चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने अभी आपको जो पॉइंट बताया हुआ था कि आपको क्या-क्या देखना है, ओपन इंटरेस्ट देखना है, प्लस टाइम देखना है और प्लस आपको देखना है कि करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा है। तो इसमें से ज़्यादातर लोग जो फोकस करते हैं ये ओपन इंटरेस्ट के ऊपर भी फोकस करते हैं, ये दो पॉइंट को मार्केट में कंसिडर ही नहीं करते। अगर इसके ऊपर आपको एक वीडियो बना के चाहिए तो मैं ओपन इंटरेस्ट प्लस टाइम का एक वीडियो आपके लिए बना सकता हूँ। मेरे आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीक में जो दिवाली वैकेशन आ रहा है, दो दिन छुट्टी है, तो मैं आपके लिए एक एजुकेशनल वीडियो इसके ऊपर बना सकता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.